नमस्कार दोस्तों, welcome to wizard info defence. तो दोस्तों आज की वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं Indian bombers के बारे में। कुछ वेबसाइटों और कुछ न्यूज़ पर ऐसी खबरें आ रही हैं कि भारत बॉम्बर्स खरीदने वाला है। तो दोस्तों इस video में पूरा बताऊंगा कि कौन सा बॉम्बर खरीदने पर विचार चल रहा है और कौन सा खरीदा जाएगा। तो दोस्तों अंत तक video में बने रहिएगा और जो दोस्त अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक लेटेस्ट defense update पहुंचता रहे। तो दोस्तों चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा कि पिछले साल जब गलवान घाटी का वाकया हुआ तो उसके बाद बॉर्डर के इलाके में चाइना ने अपने बॉम्बर्स को तैनात कर दिया था। तो दोस्तों उस वक्त ये काफ़ी बात उठने लगी थी कि भारत के पास भी बॉम्बर होना चाहिए और उस वक्त काफ़ी निराशा भी लोगों को हो रही थी कि भारत के पास बॉम्बर होता तो उसका जवाब देने के लिए तैयार रहता। तो फिर भी कि फिर धीरे धीरे वो बात ख़त्म हो गई और फिर उस पर लोगों ने ध्यान नहीं दिया। फिर अब कुछ बातें उभर रही हैं, जबकि Aero India शो हुआ तो उसमें B1 bomber आया था जो कि अमेरिका के एक बॉम्बर है। तो दोस्तों उसके बाद फिर बात उठने लगी कि भारत शायद B1 bomber खरीदेगा, इसीलिए B1 Lancer bomber America से आया है। तो दोस्तों ये एक अमेरिका से खरीदने की प्लानिंग चल रही है और जैसा कि आप लोग स्क्रीन में देख सकते हैं ये एक है Russian bomber जो कि टुपलोव पाकदा नाम रखा गया है, जिसका कि फिफ्थ मतलब कि एक स्टील्थ बॉम्बर बनाने की प्लानिंग चली जिसमें कि भारत भी शामिल था, मगर काफ़ी खर्च होने के कारण भारत इस प्रोजेक्ट से पीछे हट गया। क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि इस प्रोजेक्ट में शायद चीन का भी कुछ हाथ लग रहा था, मतलब कि जब ये बॉम्बर तैयार होता टुपलोव पाकदा तो ये चीन भी इस बॉम्बर्स को ख़रीदने की प्लानिंग बना रहा था। तो दोस्तों इसी के कारण भारत इस प्रोजेक्ट से पीछे हट गया। और दोस्तों जहाँ तक बात है स्वदेशी बॉम्बर की, तो डीआरडीओ घातक प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है, यानी कि एक स्टील्थ बॉम्बर पर, जिसका कि फुल प्रोटोटाइप एक्सपेक्टेड डेट रखा गया 2024 से 25 के 25 तक। इसका मतलब है कि भारत के पास 5-6 साल में बॉम्बर्स खुद का हो जाएगा। मगर इसके बीच में भारत चाहता है कि कुछ बॉम्बर्स रूस या अमेरिका से खरीद ले ताकि जो बॉम्बर्स का गैप है एक वो फिल हो जाए और बीच में यदि कोई पाकिस्तान या चीन कोई हिमाकत करते हैं या किसी तरीके का तो उन्हें माकूल जवाब देने के लिए। क्योंकि दोस्तों यदि बॉम्बर एक हैवी बॉम्बर रहता है तो वो बड़ी भारी मात्रा में बॉम्बर बॉम्ब और न्यूक्लियर वेपन तक कैरी कर सकता है। यदि हम लोग B1 bombers की बात बारे में बात करें जो कि अमेरिका का बॉम्बर है, तो वो काफ़ी भारी मात्रा में हथियार, गोला बारूद साथ परमाणु हथियार भी ले जाने में सक्षम है। तो ऐसी बातें भी उठ रही थी कि शायद b-1 lancer को ख़रीदा जाए, क्योंकि ये स्टील्थ नहीं है तो इसका मतलब इस पर इस पर खर्च भी कम आएगा और भारत का जो घातक प्रोजेक्ट है वो भी लगभग कंप्लीट हो ही जाएगा दो तीन मतलब कि पाँच छः साल में। तो भारत की जो बॉम्बर्स की ज़रूरत है वो उसके ज़रिए खुद पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों इसके बारे में आपका क्या ख्याल है, क्यों कि भारत को बॉम्बर्स खरीदना चाहिए या खुद पर ही जो बनाना चाहिए? तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो दोस्त सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तुरंत चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप तक लेटेस्ट defense update मिलता रहे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए डिफेंस टॉपिक के साथ।